नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चेनल रिशी आर्ट एंटेटेन में दोस्तों कुछ लोगों की आर्थिक इस्तिती अच्छी ना हो पाने के कारण उनको बड़ा मंच नहीं मिल पाता लेकिन सोसल मेडिया में इतनी ताकत है कि आगर आप में टेलेंट है तो पर्स से अर्ष तक पहुँचा सकता है जी हाँ दोस्तों ऐसा ही हुआ है ममता वर्मा के साथ आज इनकी लाखों में फैन फॉलोइंग है आज हम इनकी बायोग्राफी और लाइफ इस्टायल के बारे में बात करेंगे उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों इनका रियल नेम ममता वर्मा है जो मानपूर इंदोर मद्दे प्रदेश से हैं पढ़ाई में इन्होंने ग्रेजुएट किया हुआ है और हाउस वाइफ हैं इनकी एक पांस साल की गुडिया भी है ममता वर्मा की सुरुआ टिक टोक से हुई थी ममता बताती है कि सुरू में मैंने लिफ्ट सिंग वीडियो बनाए लेकिन उनमें अच्छा रेस्फोंस नहीं मिला और मेरे वीडियो मेरी गुडिया सूट करती है फिर मैंने डांस के वीडियो अपलोड किये कुछ लोग कमेंट में मुझे पागल बलेक कोब्रा और भी कुछ बोलते थे लेकिन मैंने सबको इग्नोर किया और वीडियो डालती रही फिर इनके वीडियो वाइरल होने लगे दोस्तों ममता वर्मा रोबोटिक स्टाइल में डांस करती है जो लोगों को काफी फसंद आता है इनको लोग रोबोटिक गर्ड भी कहते हैं इनके टिक टोक पर 11 लाग फोलोवर हो गए थे टिक टोक बेन होने के बाद इन्होंने इन्स्टाग्राम रिल्स पर वीडियो अपलोड किये जो भी बहुत ज़्यादा वाइरल हो रहे हैं और दिनो दिन इनकी फैन फोलोवर बढ़ती जा रही है आज ममता वर्मा किसी इस्टार से कम नहीं है इन्स्टाग्राम पर इनकी ममता वर्मा के नाम से आईडी है जिस पर डेट लाग फोलोवर होने वाले हैं तो गाइज ममता वर्मा को ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए और वीडियो को लाइक करें, सेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें